हे माता रानी, जो इस वीडियो को सच्चे दिल से लाइक करें उसके जीवन में कभी ग्रहण मत लगने देना, उसकी तमाम गरीबी परेशानी दूर कर देना, लाइक जरूर करें। दोस्तों, साल का आखिरी चंद्र ग्रहण पड़ने वाला 18 सितंबर 2024 को साल का अंतिम चंद्र ग्रहण पड़ेगा। यह खंडग्रास चंद्र ग्रहण है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो यह चंद्र ग्रहण बड़ी कंफ्यूजन लेके आ रहा है। कुछ विद्वान मानेंगे कि भारत में इसका प्रभाव है, कुछ विद्वान मानेंगे भारत पे इसका कोई असर नहीं है। तो तथ्य के साथ, प्रमाण के साथ इस कार्यक्रम की शुरुआत होगी। और साथ ही साथ आपको यह भी बता दूं कि जो चंद्र ग्रहण है, 12 में से 5 जो राशियां हैं उनका भाग्य खोलने वाला है, उनको भाग्य से कुछ ना कुछ लाभ मिलने वाला है। तो कार्यक्रम पूरा देखिएगा तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, कंफ्यूजन में नहीं पड़ेंगे। ये जो खंडग्रास चंद्र ग्रहण है वो भाद्रपद पूर्णमासी बुधवार को पड़ने वाला है। सुबह छह बजकर बारह मिनट से लेकर और सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक ये चंद्र ग्रहण रहने वाला है, यानी सुबह सुबह रहेगा, तड़के तड़के, और इसकी अवधि लगभग लगभग चार घंटे चार मिनट की रहने वाली है। ये याद रखिएगा, ये ग्रहण का प्रभाव दक्षिण अमेरिका पे रहेगा, यानी साउथ अमेरिका पे रहेगा, अफ्रीका में रहेगा, एशिया में रहेगा और नॉर्थ अमेरिका में भी रहेगा। हिंद महासागर में इसका प्रभाव रहेगा। ये और देखा जाए तो इस ग्रहण के दौरान चंद्रमा का छोटा सा जो हिस्सा है वो गहरी छाया में प्रवेश करता हुआ आपको दिखाई देगा, जैसा कि आपको मानचित्र में दिख रहा है। तो इस प्रकार का ये जो है आलछी खंडग्रास चंद्र ग्रहण आपको दिखेगा। अब इसमें कंफ्यूजन क्या है मित्रों? इसमें कंफ्यूजन ये है कि भारत में ये दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। कुछ विद्वान अब कहेंगे कि जी इसका कोई प्रभाव नहीं है, और कुछ विद्वान कहेंगे कि इसका प्रभाव है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो आर्यभट्ट पंचांग के अनुसार भारत में यह आंशिक रूप से कई शहरों में दिखाई देगा, कुछ मिनटों के लिए दिखाई देगा। यानी कि भारत में यह दिख रहा है लेकिन कुछ मिनटों के लिए। उसकी सारणी आपके सामने देखिएगा। अमृतसर में यह 2 मिनट के लिए दिखाई देगा, अजमेर में यह 5 मिनट के लिए सुबह सुबह दिखाई देगा, कोल्हापुर में 10 मिनट के लिए दिखाई देगा, कोची में देखा जाए तो 3 मिनट के लिए दिखाई देगा, और गोवा में देखा जाए तो कहीं ना कहीं 12 मिनट में, जोधपुर में देखा जाए तो यह 12 मिनट के लिए दिखाई देगा। उसी प्रकार से द्वारका यानी गुजरात के अंदर पूरे के पूरे 30 मिनट के लिए सुबह सुबह दिखाई देगा। नासिक में 11 मिनट के लिए दिखाई देगा, बड़ोदरा में 12 मिनट के लिए दिखाई देंगे, और कहीं ना कहीं बीकानेर के अंदर ये 10 मिनट के लिए चंद्र ग्रहण यानी खंडग्रास चंद्र ग्रहण दिखाई देंगे। यानी यहां पर इन शहरों पे असर रहेगा। तो भारत के कुल मिला के 37 शहरों पे कहीं ना कहीं 1 मिनट के लिए, 2 मिनट के लिए, 10 मिनट के लिए, 30 मिनट के लिए, 15 मिनट के लिए दिखाई देंगे। तो ऐसा नहीं कहा जा सकता कि भारत में इसका बिल्कुल प्रभाव नहीं है। भारत में इसका प्रभाव रहेगा।
आंशिक ये चंद्र ग्रहण कहलाएगा और इसका प्रभाव भी रहेगा, इसको नकारा नहीं जा सकता। साथ ही साथ आप चंद्र ग्रहण जब लगेगा तो सूतक काल के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो याद रखिएगा कि इसका जो सूतक काल है वो 9 घंटे पहले से शुरू हो जाएगा, यानी 17 सितंबर रात को मध्य रात्रि के बीच में, यानी 12 बजे के बाद आप मान के चलिए आपको सूतक को फॉलो करना पड़ेगा। खासकर ये जो सैंतीस शहर है भारत में, उनको तो फॉलो करना पड़ सकता है। साथ ही साथ भोजन बनाना या सूतक काल के अंदर शुभ काम करना, नाखून काटना या तेल का लगाना या तेल शरीर पे लगाना वर्जित होता है। सोना वर्जित होता है, लेकिन ये कुछ मिनटों का ही लगने वाला है आंशिक चंद्र ग्रहण। तो सूतक अगर आप माने तो अच्छी बात है, नहीं माने तो भी इसका कोई प्रभाव नहीं है। चाहे माने ना माने मित्रों, इसका प्रभाव नहीं है तो सूतक काल नहीं है। हालांकि आंशिक रूप रूप से सैंतीस शहरों के अंदर भारत में इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव है। यदि आप सूतक मान ले तो अच्छा है, नहीं भी माने तो भी इसका कोई प्रभाव नहीं है। अब बात करते हैं ज्योतिष की गणना के अनुसार इस ग्रहण का क्या प्रभाव है। तो ज्योतिष के अनुसार जिस समय यह ग्रहण लगेगा उस समय पे कन्या लगन उदित रहेगा और चंद्र राहु दोनों के सोनू सप्तम भाव के अंदर मीन राशि में रहेंगे तो कहीं ना कहीं अमेरिका, एशिया की खासकर मीन राशि है, पुर्तगाल की मीन राशि है तो इन पे प्रभाव पड़ेगा। तो देखा जाए अमेरिका, एशिया, पुर्तगाल, सहारा रेगिस्तान और हिमाचल प्रदेश और मिस्र में भूस्खलन जैसी घटनाएं तो आंधी तूफान जैसी घटनाएं, जनहिंसा या विद्रोह का सामना करना पड़ सकता है, खासकर चंद्र ग्रहण के पंद्रह दिन तक। साथ ही साथ सप्तम भाव के अंदर यह ग्रहण लग रहा है काल पुरुष के, तो ये ज्योतिष के अनुसार देखा जाए, ऑस्ट्रेलिया, चीन, तिब्बत के अंदर देखा जाए या कनाडा के अंदर देखा जाए तो हवाई यान से संबंधित कोई दुर्घटना या कोई घटना के योग बनते हैं। सेना संबंधी कुछ तनाव आपको दिखेगा। बाढ़, सुनामी, भूकंप जैसी घटनाएं पंद्रह दिन के अंदर आपको सुनाई दे सकती हैं, क्योंकि सप्तम भाव के अंदर चंद्रमा विराजमान है, वो भी राहु के साथ में। तो ये तो देश के बारे में, दुनिया के बारे में हमने चर्चा करी। अब राशियों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो राशियों के अनुसार पंद्रह दिन तक इसका अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का प्रभाव रहेगा। पहले हम बात कर लेते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि को करियर में पंद्रह दिन सावधान रहने की जरूरत है। पंद्रह दिन करियर में जबरदस्त तनाव रह सकता है। बॉस सीनियर से किसी बात को लेकर मनमुटाव रह सकता है। करियर के लिए पंद्रह दिन बड़े डिफिकल्ट हैं ग्रहण के बाद के। उसी तरह से वृषभ राशि के बारे में बात करें तो ग्रहण के बाद यानी 18 सितंबर के बाद पूरे 15 दिन जबरदस्त कोई धन से संबंधित रुका हुआ काम, धन से संबंधित कोई सफलता, कोई पद में वृद्धि, कोई नौकरी का शुभ काम, करियर में बड़ी डील, यानी करियर और धन के लिए 15 दिन बड़ा अच्छा रहने वाला है।
मिथुन राशि के बारे में बात करें तो आपका स्थान परिवर्तन करा सकता है, नए जॉब के ऑफर आपको दिला सकता है। जो आप चाह रहे थे वो काम पंद्रह दिन तक हो सकते हैं। आपके लिए करियर के लिए स्पेशल अच्छा रहेगा। मिथुन राशि के लिए पंद्रह दिन। कर्क राशि की बात करें तो इनके लिए वैसे तो करियर के लिए नॉर्मल है, लेकिन रिलेशनशिप के लिए खराब है। रिलेशनशिप में पार्टनर से मनमुटाव रहेंगे, पार्टनर को करियर में हेल्थ के इश्यू रहेंगे, यानी पार्टनर से संबंधित कोई दिक्कतें आपको फेस करनी पड़ सकती है पंद्रह दिन तक। इसी प्रकार से सिंह राशि के बारे में हम बात करें तो तो सरकारी कार्य में आपको कुछ सफलता मिल सकती है। गवर्नमेंट का कोई प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है। सरकारी रुका हुआ काम कोर्ट केस में पेंडिंग वर्क आपका पूरा हो सकता है और आपको करियर से या परिवार से संबंधित पंद्रह दिन के अंदर खुशखबरी भी प्राप्त होगी। तो सिंह राशि के लिए यह ग्रहण के पंद्रह दिन बहुत बहुत अच्छा है। और मित्रों, आपको अगर डिटेल में जानना है कि आपको क्या प्रभाव पड़ेगा, आपकी कुंडली में क्या प्रभाव है, तो आप अपनी राशि और नाम, जन्म तिथि कमेंट बॉक्स में छोड़ दें। हम उदाहरण के साथ उपाय भी बताएंगे जिससे आपको बड़ा लाभ प्राप्त होगा। हम तुरंत आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। लेकिन सुंदर सी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही कीमती है, लाइक जरूर करें। उसी प्रकार से कन्या राशि के बारे में बात करें तो कन्या राशि के लिए भी ये जो चंद्र ग्रहण है पंद्रह दिन बहुत अच्छा है। धनपद में आपको लाभ प्राप्त होगा। जो करियर में आप बहुत मेहनत कर रहे थे तो ये चंद्र ग्रहण से आपके करियर में चार चांद लग सकते हैं। शरीर अब आपका स्वस्थ होने वाला है। कब सभी बीमारी धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगी और लखपति, करोड़पति, धनपति अब आप हो जाएंगे। यानी कि यहां से आपके करियर अच्छा जंप हो सकता है। कुछ डायअप आपके हो सकते हैं, हां, लेकिन आपको वाहन से कुछ कष्ट मिल सकता है। वाहन से कुछ चोट, वाहन पर खर्चा आपको करना पड़ सकता है इन पंद्रह दिन के अंदर। दोस्तों, तुला राशि के बारे में बात करें तो यहां पर भी बहुत अच्छा है। ग्रहण के बाद 18 सितंबर के बाद के जो पंद्रह दिन है, स्थान परिवर्तन के आपके योग्य बनते हैं। धन संबंधी आपकी जबरदस्त उन्नति के योग्य बनते हैं। धन से संबंधित कोई रुका हुआ काम आपका बनता हुआ नजर आएगा। आपको कोई सम्मान प्राप्त होगा। आपके यश में पद में वृद्धि होगी और आपको परिवार से संबंधित कोई खुशखबरी भी सुनाई देगी। तो तुला राशि के लिए भी तनाव को दूर करने वाला यह ग्रहण का पीरियड पंद्रह दिन रहेगा। आप बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की, तो वृश्चिक राशि का स्थान परिवर्तन के योग वृश्चिक राशि के बन रहे हैं। करियर में कुछ तनाव होगा, स्थान परिवर्तन भी बड़ी टेंशन से आचान चौक में आपका हो सकता है और वाहन पे आपका खर्चा आ सकता है। पंद्रह दिन 18 सितंबर के बाद आपके भारी रहने वाले हैं। इसी प्रकार से धनु राशि के बारे में बात करें तो भाई आपको पंद्रह दिन तक बहुत सारी तीर्थ यात्रा गुरुओं के आश्रम में आप जा सकते हैं, तीर्थ यात्रा कर सकते हैं। करियर के लिए और चीजों के लिए नॉर्मल है। हां, आप भीड़ भाड़ वाली जगह पर अगर धनु राशि वाले जाते हैं तो सोना चांदी का ध्यान रखें। वस्तु चोरी के आपके योग बनते हैं, अन्यथा इस ग्रहण का कोई प्रभाव नहीं है आपके ऊपर।
इसी प्रकार से मकर राशि के बारे में बात करें तो आपका विदेश संबंधी कोई काम के लिए आपने अप्लाई किया है, प्रयास रहता है, कोई रिजल्ट आने वाला है तो आपको पंद्रह दिन असफलता मिल सकती है। विदेश संबंधी कोई बैड न्यूज आपको मिल सकती है। विदेश से संबंधित कोई एक अशुभ समाचार आपके पास आ सकता है। पंद्रह दिन धन आपको किसी को उधार नहीं देना, कहीं इन्वेस्ट नहीं करना, नहीं तो हानि हो सकती है, याद रखेगा। दोस्तों, कुंभ राशि के लिए बात करें तो ये जो पंद्रह दिन है, अस्पताल के डॉक्टर के चक्कर कुछ टेस्ट आपको करवाने पड़ सकते हैं, कुछ ट्रीटमेंट आपको कराना पड़ सकता है, यानी कहीं ना कहीं थोड़ा मानसिक थकान आपको रहेंगी, थोड़ा भागी ज्यादा रह सकती है। एक तो अस्पताल की या सरकारी दफ्तर के चक्कर आपको काटने पड़ सकते हैं, साथ ही साथ माता पिता को भी कुछ हेल्थ इश्यू रह सकता है, माता पिता से किसी प्रकार का तनाव रह सकता है, यानी कहीं ना कहीं पंद्रह दिन कुंभ राशि के लिए बड़े मानसिक थकान वाले रहेंगे। इसी प्रकार से मीन राशि के बारे में बात करें, इसी राशि में ग्रहण का प्रभाव है तो कहीं ना कहीं पार्टनर को हेल्थ की समस्या रह सकती है, करियर में कुछ हानि हो सकती है, करियर में ऑर्डर कैंसिल हो सकते हैं, करियर में बड़ी परेशानी के पंद्रह दिन सामना करना पड़ सकता है, माता पिता को स्वास्थ्य का कष्ट रह सकता है, तो मीन राशि को भी पंद्रह दिन संभलने की जरूरत है। तो मित्रों, यह था ग्रहण का प्रभाव, ग्रहण में क्या कंफ्यूजन है उसको दूर करने का प्रयास पंचांग के अनुसार बताया गया है, कंफ्यूजन को दूर किया गया है। इस कार्यक्रम में मित्रों इतना ही, तो सच्चे दिल से जयकारा लगा दें, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, लाइक जरूर करें। धन्यवाद।